हेलो फ्रेंड्स, मैं दिलप्रीत सिंह आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel UP 30 wale farmer पर। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe अवश्य कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दें। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि गन्ने में कैसे बंधाई की जाती है और गन्ने में बंधाई करने के क्या फ़ायदे हैं और गन्ने में बंधाई क्यों करनी चाहिए। तो चलिए एक नज़र गन्ने पे भी मार लेते हैं।
ये जो गन्ना आप देख पा रहे हैं, ये गन्ना 118 है, 118 वैरायटी गन्ना है और काफ़ी अच्छा गन्ना है। इसमें रेड रॉट रोग आने के बहुत ही कम चांसेस रहते हैं। तो आज आप हम आपको बताएंगे कि गन्ने को कैसे बांधा जाता है। तो जब आपका गन्ना लगभग इतना लंबा हो जाए तो आपको उसको बांध देना चाहिए, लगभग चार फुट ऊंचाई से बांध देना चाहिए जहां पर कि गन्ने हों। और गन्ने को हम तीन बार से साल में बांधते हैं। फर्स्ट टाइम आज बांध दिया गया है, बारिश के बाद पहली बंधाई आज हो चुकी है। इसके बाद दूसरी बंधाई जो होगी वो दोनों रोज़ को नीचे, दोनों ये जो साइडें हैं दोनों को एक में मिला के बांध बंधाई होगी। और उसके बाद जब वो दो दूसरी बंधाई हो जाएगी, फिर तीसरी बंधाई जो होगी तब साइड से सीढ़ी लगा के और उसके ऊपर बंधाई की जाएगी ताकि गन्ना गिरे ना। गन्ने को गन्ने की बंधाई करने से हमें बहुत बड़े फ़ायदे हैं। गन्ना बांधने से लगभग 20 से 25 परसेंट उत्पादन हमारा गन्ने का बढ़ जाता है। बंधाई कर देने के बाद गन्ने के अंदर आराम से चला फिरा जा सकता है, जैसे कि आप लाइन में देख पा रहे होंगे। और लाइन में चल चलने के साथ आप इसमें स्प्रे भी कर सकते हैं और खाद यूरिया डालने में भी आपको कोई नुकसान नहीं होता है। और आप आराम से चल के इसमें जो खाद भी देना, इसको खाद या दवा कोई भी उपचार इसका करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और गन्ने को बंधा देने से उसके अंदर हवा पास होने लग जाती है और उसमें धूप आने लग जाती है, जिससे कि गन्ना जल्दी ग्रोथ करता है और हवा से गन्ना ज़्यादा ताकतवर हो जाता है और हवा से गन्ना की ग्रोथ बहुत जल्दी होती है। और जो गन्ना बंधा दिया जाता है उसके गिरने के चांसेस तो सत्तर अस्सी परसेंट कम हो जाते हैं। गन्ना अगर अच्छी तरीके से दो तीन बार सीज़न में बंधा दिया जाए तो गन्ना नहीं गिरेगा और लगभग सौ कुंटल से लेकर डेढ़ सौ कुंटल तक एक बीघे में निकलता है। हमें बंधाई करने का बहुत ही अच्छे समय है, आप अपने गन्ने की बंधाई ज़रूर करें और 20 से 25 परसेंट उत्पादन ज़्यादा पाएँ। और इसके बाद बंधाई होने के बाद ये जो नीचे की सूखी पत्ती आपको दिख रही है ये भी हटा दी जाएगी, जिससे कि हवा अच्छे तरीके से गन्ने के अंदर प्रवेश कर पाएगी और गन्ना अच्छी ग्रोथ करेगा। और वीडियो आपका देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमारी वीडियो देखी और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है, चैनल को subscribe अवश्य कर लें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक भी कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दें। धन्यवाद।